Hello dear friends, so once again welcome back to my YouTube channel. बहुत बहुत आभार आप सभी का। और एक बहुत बड़ा क्वेश्चन सभी बच्चों का, सर Admit Card कब आएंगे? Airforce X by zero first two thousand twenty five exam सत्रह मार्च को होगा। एक बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन पूछ रहे हैं सर खुशखबरी है कि Exam Date बढ़ेगी। दो से तीन बच्चों का कल मेरे पास कॉल आया सर क्या Exam Date एक्सटेंड हो रही है। बहुत सारे लोग ये बोल रहे हैं। मैं आपको बिल्कुल क्लियर कट इस बारे में बात करने वाला हूं और बिल्कुल एक्यूरेट आपको बताने वाला हूं क्या Exam Date बढ़ने वाली है, क्या ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। ध्यान से सुन लीजिएगा इसको। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, zero first two thousand twenty five intake X and Y group both के लीजिए Admit Card कब रिलीज होंगे। सबसे पहले आप जान लीजिए सात और आठ तारीख को Admit Card आ जाएंगे और उसमें केवल आपका एग्जाम सिटी, ये बिल्कुल कंफर्म डेट बता रहा हूं मैं, सात तारीख को बारह बजे से लेके और आठ तारीख के दो बजे के बीच में आपके Admit Card, एग्जाम सिटी और Exam Date आ चुके होंगे। कहां पर आपका एग्जाम होगा, किस सिटी में एग्जाम होगा और किस डेट को आपका एग्जाम होगा, एग्जाम कब तक चलने वाला है ये भी क्लियर कर दूं। सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, छह दिन एग्जाम चलने वाला है, एक दिन ऑफ है बीच में, इसलिए तेईस तक एग्जाम चलेगा। सत्रह से तेईस तक एग्जाम चलेगा। अब एक बड़ा क्वेश्चन है सर क्या Exam Date एक्सटेंड होने के चांसेस हैं? प्यारे बच्चे प्लीज हाथ जोड़कर निवेदन है, ये गलत फहमियों से दूर, मैं इसलिए ये वीडियो बनाना पड़ रहा है कि बच्चे ये सोच करके पढ़ना बंद कर देते हैं या खुश हो जाते हैं। ये सारे के सारे र्यूमर्स हैं, ये सारे के सारे अफवाह हैं। Please be focused, be concentrated, be motivated. सत्रह तारीख से एग्जाम डिले हो नहीं सकता। यदि एग्जाम होता भी तो आपको ऑफिशियली इंफॉर्म अब तक Airforce कर देता, ऐसा कभी बिल्कुल नहीं हुआ है। भले ही फॉर्म डेट बढ़ना, फॉर्म की डेट एक्सटेंड हो सकती है, एग्जाम की डेट का फॉर्म की डेट से कोई मतलब नहीं है। सो प्लीज वो सभी बच्चे जो बहुत ही फोकस्ड तरीके से पढ़ रहे थे और पढ़ रहे हैं, प्लीज वो कभी गलती से भी इस बातों में मत आइएगा कि सर एग्जाम की डेट एक्सटेंड होगी। कोई भी एक्सटेंड एग्जाम नहीं होगा, कोई भी डेट एक्सटेंड नहीं होगी। एग्जाम ऑन टाइम है, सत्रह से तेईस के बीच में एग्जाम है और आपके Admit Card सात और आठ तारीख में कंफर्म एग्जाम सिटी और Exam Date आपके आ चुके होंगे और अड़तालीस से बहत्तर घंटे पहले आपका ऑफिशियल Admit Card डाउनलोड हो जाएगा। अड़तालीस और बहत्तर घंटे पहले आपका पूरा Admit Card डाउनलोड हो जाएगा। आपको केवल अपना आइडेंटिटी कार्ड, कोई भी आधार कार्ड या कुछ भी, कोई भी आइडेंटिटी कार्ड लेके और Admit Card लेकर जाना है और एग्जाम देने जाना है। और आपकी एप्लीकेशन में कोई गलती हो गई है, कोई नाम गलत हो गया, उससे कोई दिक्कत नहीं है, आप रिटन एग्जामिनेशन दे पाएंगे। बच्चों की कुछ गलतियां भी हो गई हैं कि सर फॉर्म भरते समय ये गलती हो गई है, क्या प्लीज मुझे बता दीजिए क्या मैं एग्जाम देने जाऊं कि नहीं जाऊं। प्लीज भाई, ये बहुत बड़ी बेवकूफी है। एग्जाम, रिटन एग्जाम सबको देने जाना है। ये जो गलतियां हैं वो आपकी फेज सेकंड के दौरान बिल्कुल सही हो जाएंगी।
जब आपका इंटरव्यू होगा फेज सेकंड के लिए आपको बुलाया जाएगा। ये गलतियां वहां बिल्कुल एक्यूरेट कर ली जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं है। रिटन एग्जामिनेशन के लिए सबको जाना होगा। Thank you so much and best of luck.